सिर्फ दो लाक ना पस दो मिनिट में कमा कर देखाती हूँ मगर कैसे कमाओगी वेरी इजी सामने जुलरी शॉप वाले को मेंटल डॉक्टर के हवाले करके मैं आज फिर वही पुरानी बात दोहरा रहा हूँ चोरों से माल बचाने के लिए दुकान को तला लगाया जा सकता है लेकिन धोके बास उसे बचना बहुत ही मुश्किल है उसके लिए स्पेशल आँख चाहिए और वो आँख मेरे पास है जैसे ही किसी धोके बास को मैं देखता हूं तो मेरी जवाम खुद भाखुद चिला यह लीजिए मैडम दो लाग का डाइमिंड नेकलेस वाव बीयूटफुल सेच जी अकर मैं ये नेकलेस बाहर जाके बेचू तो मुझे दो लाग रुपे मिलेंगे हाँ हाँ मैडम आपने अभी तक नेकलेस खरिजा नहीं है और आप बेचने का सूट यह बिया है यह भी पूछ रही थी सेच जी मुझे ये नेकलेस दे दीजे जी ले लिजीये या पैसे तो नहीं है क्या? नहीं है. क्या, क्या? अरे, सेख जी, घबराईये नहीं, वो क्या है, कि मैं अभी छोटी हूँ न, धोका भी खौ सकती हूँ. इसलिए मेरे अंकल ने मुझे पैसे ही नहीं दिये. अच्छा? अरे, सॉरी, मैं तो अपने अंकल का नाम आपको बताना भूली गई. Mental doctor, जगत शर्मा है मेरे अंकल. अच्छा? तो तो mental doctor, जगत शर्मा की भती जी हो? अरे, पहले क्यों नहीं बताया? आप उन्हें जानते हैं. नहीं, नाम बहुत सुना है उनका. इस शहर के सारे पागल उनी से तो इलाज करवाते हैं. वैसे उनसे मेरी कोई जान पहचान नहीं है. Very good, very good. सेट जी, अगर आपको तकलीफ नहों, तो आप दो मिनिट मेरे साथ अंकल के पास चल सकते हैं? क्यों? मैं आपको उनसे दो लाग रुपे यू दिलवा दूगी. अच्छा, अच्छा, वाँ. कितने समझदार है तुमारे अंकल. हार लेने भेजा, लेकिन पैसे नहीं दिये. क्योंकि वो जानते हैं कि इस दुनिया में धोके बास बहुत हैं. सुबह से मैं समझा रहा हूँ अपने लोगों को कि इस दुनिया में धोके बास. बहुत है सेज जी, बहुत हैं. अब चले, पैसे लेने. चलो, मैं पैसे लेकर आता हूँ. डॉक्टर? येस. क्या आप ही मेंटल डॉक्टर हैं? मैं मेंटल डॉक्टर नहीं हूँ. मैं मेंटल पेशेंस का इलाज करने वाला डॉक्टर हूँ. सॉरी. डॉक्टर साहब, मुझे शक है, मेरे डैरी की मेंटल हालत कुछ ठीक नहीं है. तुम्हें ये शक कैसे हुआ? बात तो ये है डॉक्टर साहब, न हमारा कोई बिजनेस है, न धंदा, मगर मेरे डैडी सबसे ये कहते रहते है कि लाओ, मेरे नेकलेस की कीमत लाओ, दुकान बंधोने का टाइम हो गया है, जल्दी पैसे दोगे, तो जल्दी घर जाओंगा, बस यूहीं उल्जी सीदी बाते करते रहते है, ऐसा क्यों कहते है मुझे तो लगता है, वो पागल है, येस, नो डाउट, वो पागल ही है, तुम एक काम करो, तुम उन्हें मेरे पास लेकर आओ, मैं उनको दो इलेक्ट्रिक शॉक दूँगा, उनका पागल पंदूर हो जाएगा, डॉक्तर साब, वो मेरे साथ ही आया है, बाहर बैठे है, हाँ जी, मैं अभी लेकर आई, आपको मेंटल डॉक्टर अंदर भुला रहे है, कितनी अजीब बात है न, पागल नहीं हूँ, फिर भी पागलों के डॉक्टर के पास जा रहा हूँ, चलिए, अच्छा, तो ये ही है वो, हाँ जी, वो ही हुम है, ओ आइसी, बैठिये, जी, तो आप इन्हें वो, दो दे देंगे ना, हाँ बैठी, मैं दे दूंगा, तुम जाओ, तुम जाओ बैठी, वो दो में इंसे ले लूँ जा, जी, बाई, बाई, कोई फाइदा नहीं, दिल में छेगे, छेग दिल में नहीं, एक सरे प्लेट में है, डलती, डलती, मेरी है, जो दिल के दर्द के लिए, मिंटल डक्टर के पास चला आया, नेक्सी, डक्टर साह, आप मुझे नेकलेस के पैसे दे दीजे, ताके मैं यहां से चला जाओ, ओ, तो आप ऐसा सोचते हैं, अब इसमें सोचनी की क्या बात है साह, दुकान बंद करने का टाइम हो गया है, कब आप महरबानी करके मुझे मेरे पैसे दे दीजे, मैं यहां से जाना चाहता हूँ, इससे पहले आपको ऐसा कुछ हुआ था, किससे पहले मुझे क्या हुआ था, क्या बोल रहे हैं आप, आप तो लगता है कि आपकी गहनों की दुकान के अलावा, और कोई भी दुकान है, य यह बगवान यह क्या हो रहा है, महरबानी करके मुझे समझाईए मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है, डॉक्टर साब लगता है मामला थोड़ा सीरियस है, अरे सीरियस फीरियस कुछ नहीं है, मैंने दो दे दीए मुझे अच्छा, तो बेटी ने वो दो के बारे में सब कुछ बता दिया है ना आपके सामने ही तो बताया ना, अब आप दो दे दीजिए अच्छा, चलिए, दे देता हूँ यह डॉक्टर है यह मैंटल है यह अप क्या करे है यह आप मुझे सब क्या पेना रहे है अब मुझे दो देने वाले हैं ना, डेता हूँ पागलपन दूर हुआ मेरे नेकलेस के पैसे दो, मेरी दुकान बंकरने का टाइम हो गया है यह पागलपन नहीं तो क्या है मुझे तुम्हारी बेटी ने सब कुछ बठा दिया है मेरी बेटी पागलपन के उल्टे दौरे पढ़ने चलू हो गए है यह लो मेरे साथ दोगा हुआ है लड़की तुने मुझे धोगा दिया है यह पाप तुझे नहीं बचेगा, उपर यह लोग है, वहाँ पे चित्रगूप तेरे पापों का हिसाब नोट कर रहा होगा